Hello friends, welcome back to the next video. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग song of myself, song of myself इसका जो इम्पोर्टेंट objective question है इसको हम लोग कवर करेंगे। तो इससे पहले हम लोगों ने प्रोज सेक्शन का जितना भी चैप्टर है उसका इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स को कवर कर चुके हैं। अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है, उससे आप देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है song of myself is penned by. तो आपको यहाँ पेंड भी दिया हुआ रह सकता है, कंपोज्ड भी, या फिर रिटर्न बाई दिया हुआ रह सकता है, यानी कि ये तीनों वर्ड आपको मिल सकता है। तो सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ जो है ये किसके द्वारा लिखा गया है या रचा गया है, तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि Walt Whitman के द्वारा लिखा गया है। अगला क्वेश्चन है who is known as the people's poet, यानी कि किसको लोगों का कवि कहा जाता है, यानी कि जन कवि कहा जाता था। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ के जो राइटर हैं Walt Whitman, इसी को पीपल्स पोएट कहा जाता था। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कर रहा है Walt Whitman is dash years old. तो आपका जो बुक के अकॉर्डिंग Walt Whitman कितने साल का था, तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि थर्टी सेवन ईयर्स ओल्ड, यानी कि सैंतीस साल के थे। अगला क्वेश्चन है Walt Whitman बिलोंग टू, यानी Walt Whitman कहाँ से संबंधित थे, तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि द यूएसए, यानी कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से संबंधित थे, यानी कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, यानी कि अमेरिका के वो रहने वाले थे। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कर रहा है the poet in song of myself dash for himself, यानी कि सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ का जो पोएट है ये सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ किसके लिए गया है, गाया है, तो यानी कि हिमसेल्फ के लिए, यानी कि खुद के लिए। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सिंग्स फॉर हिमसेल्फ, यानी कि खुद के लिए ही गाया है। अगला क्वेश्चन है who is the speaker in the song of myself. Song of myself जो चैप्टर का नाम है, इसका स्पीकर कौन है, इसका वक्ता कौन है, तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि इसके राइटर यानी Walt Whitman. चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है the line hoping to cease not till the death is taken from, यानी कि ये जो लाइन है hoping to cease not till the death, ये किस चैप्टर से लिया गया है, तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ से इसको लिया गया है। तो ध्यान रखेंगे, ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है अभी, hoping to cease not till the death. चलिए अगला क्वेश्चन है डैश इज इनएविटेबल। इनएविटेबल मतलब होता है अनिवार्य, यानी कि निश्चित। तो कौन निश्चित है, डेथ, लाइफ, ब्यूटी, रिक्रिएशन। तो हम लोग जानते हैं जो सभी को मरना है, यानी कि डेथ जो है, मृत्यु, वो क्या है, निश्चित है, अनिवार्य है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन कह रहा है the dash the dash of death are the whispering neighbours, यानी कि किस चीज़ का, डेथ का क्या विस्परिंग नेबर्स यानी कि नेबर्स के तरह, यानी कि पड़ोसी के तरह है, यानी कि जब डेथ आना रहेगा वो तुरंत क्या हो जाएगा, आ जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि मैसेंजर, यानी कि डेथ का, मृत्यु का जो फरिश्ता यानी कि दूत होता है वो क्या है, नेबर्स के तरह है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है I celebrate myself and sing myself is written by. I celebrate myself and sing myself ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि Walt Whitman के द्वारा। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है who says every atom of blood is the same in all human beings. किसने कहा जो ब्लड का प्रत्येक एटम सभी मनुष्य में, मानव जाति में समान होते हैं? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि Walt Whitman कहे थे। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला है Walt Whitman was born in, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Walt Whitman कब पैदा हुए? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि 1819 को पैदा हुए थे। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है Walt Whitman was died in which year. Walt Whitman की मृत्यु किस साल हुई? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि 1892 को हुई थी। वो पैदा हुए थे 1819 में और उसकी मृत्यु हुई थी 1892 को। अगला क्वेश्चन है Walt Whitman was born in which city of the USA. Walt Whitman जो कि हम लोग जानते हैं यूएसए के रहने वाले थे, वो यूएसए के किस सिटी में पैदा हुए थे? 1890 में पैदा हुए, 19 में पैदा हुए थे और वो न्यूयॉर्क में पैदा हुए थे। Option number B right answer हो जाएगा यानी कि न्यूयॉर्क। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है Walt Whitman's पोएम्स आर, यानी कि Walt Whitman का इनमें से कौन सा पोएम है, यानी कि इनमें से इंपॉर्टेंट वर्क जो है वो कौन सा है? तो ऑप्शन ए दिया हुआ है लिप्स ऑफ ग्रास, बी है ड्रम टैप्स, सी है ए एंड बी दोनों और डी नन। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि लिप्स ऑफ ग्रास भी है और ड्रम टैप्स भी है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि ए एंड बी बोथ। अगला क्वेश्चन है Leaves of Grass was published in which year. तो हम लोग जानते हैं लीव्स ऑफ ग्रास जो है ये एक पोएम का नाम है Walt Whitman का, इसको कब पब्लिश किया गया था, किस ईयर में? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि 1855 को। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है Drum Taps was published in, तो जानते हैं हम लोग जो ड्रम टैप्स भी क्या है, Walt Whitman का एक पोएम है। तो इसको कब पब्लिश किया गया? तो इसको जो पब्लिश किया गया था 1865 में। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। तो यहाँ पे हम लोगों ने जो SONG OF MYSELF है इसका जो इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्ट था उसको कवर कर चुके हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल में अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। जय हिंद, जय Bharat.